Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं एक हिडन स्टॉक की, एक छुपा हुआ स्टॉक। अब आप सोचते होंगे कैसे स्टॉक को पिक किया जाए टाइम पे लो रिस्क के साथ। Always understand the risk associated with your investment, with your trade. ये समझना सबसे इंपॉर्टेंट है और सबसे priority task before entering any trade और एंटरिंग एनी इन्वेस्टमेंट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए समझते हैं हाई PROBABILITY और हाई MOMENTUM कब काम आता है उसको भी समझेंगे, और पूरी PROCESS को समझोगे तो आपको इतनी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी एक ही रन के अंदर, मजा आ जाएगा। चलिए स्टॉक के माध्यम से, स्टॉक के एग्जांपल के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। अब सीधे आपको लेके चल रहा हूं स्टॉक की तरफ। इसका नाम है ग्रीन प्लाई। देखिए, और इस ग्रीन प्लाई ने जो किया है कमाल, आप भी हो जाओगे हैरान। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, ये ग्रीन प्लाई हम इतनी जल्दी कैसे एनालाइज कर पाए कि आपको 11-12 अक्टूबर जब 180 का प्राइस था, आपके लिए ये वीडियो लेके आ गए। देखिए अक्टूबर 11 का ये वीडियो है, hidden stock from plywood segment. क्यों ये स्टॉक हम 11 अक्टूबर लेके लेके आए और कैसे ये 184 के अराउंड हमने आपके लिए वीडियो क्रिएट किया था। भाई बिल्कुल लो रिस्क है और मूव जो स्टार्ट होगा तो आपको अपॉर्चुनिटी देगा। सबसे पहले 230-35 का एरिया कैप्चर करेगा, फिर आगे का रन स्टार्ट करेगा। चलिए थोड़ा सा मैं आपको ग्रीन प्लाई की वेबसाइट के ऊपर लेके चलता हूं और साथ ही एक पर्सनल मैं कहूँगा थोड़ा सा कारपेंटर वाली दुनिया में आते हैं, क्योंकि प्लाईवुड क्या है, कारपेंटर का काम है, समझ रहे हो। तो जब आप जाओगे प्लाईवुड और ब्लॉक बोर्ड की बात करो, कोई भी चीज़ आप घर में कुछ भी सामान बनाते हो, तो देखिए मैं आपको एक थोड़ा सा कोई भी कोई भी चीज़ हो तो आप देखिए घर में क्या होता है, अलग अलग लोकेशंस होते हैं। मान लो आपने अलमीरा बनाई या फिर किचन का काम करवाया या कोई टेबल बनाई या फिर कोई भी डेकोरेटिव आइटम्स बनाए, बुक शेल्फ बनाई, कुछ भी बनाया आपने, तो आपके एरिया में घर में कुछ ऐसी जगह होती है जहाँ पे आप उसको आ, सीलन का इश्यू हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो आप देखते हो हर कोई चाहता है कि वो जो भी इन्वेस्टमेंट करे वो लॉन्ग रन के लिए चले, लॉन्ग रन के लिए चले कि नहीं चले, क्योंकि फिर क्योंकि यहाँ पे अगर आप कॉस्टिंग देखो तो जो मेजर कॉस्टिंग होती है वो होती है कारपेंटर के काम की, बाकी रॉ मटेरियल की कॉस्टिंग उतनी नहीं होती है, लेकिन कारपेंटर के काम की मेजर कॉस्टिंग होती है। और आप जब उस चीज को किसी भगवान न करे ऐसा हो, लेकिन अक्सर जो सबसे बड़ा इशू होता है ये लकड़ी के काम से, आप देखोगे दीमक लग जाती है, आप देखोगे बिल्कुल वहां पे सीलन की वजह से प्लाई फूल जाती है। तो क्या सोचोगे आप ही क्या सॉल्यूशन है स्टॉक मार्केट से थोड़ा हटके, थोड़ा हटके, क्योंकि हम भी जब किसी चीज में जाते हैं तो थोड़ा डीप अंडरस्टैंडिंग लेके इसी तरीके से आपके लिए हम एक स्टॉक लेके आते हैं पहले प्रिंस पाइप, क्यों? क्योंकि प्लम्बर से जान के भाई क्वालिटी है, सस्ता है। उसी तरीके से ग्रीन प्लाई भी हम आपके लिए लेके आए। और एक H D H M R का बोर्ड आता है, हाई डेंसिटी वाला H D H M R, उसको एक टुकड़ा लीजिए, पानी में डुबा के रखिए, एक महीना एक बॉटल में पानी भर के उसको डुबा के रखिए, ना कोई मॉइस्चर लगता है उसके अंदर, वो ऐसे के वैसे ही निकलता, हल्का फुल्का पानी वो लेता है, लेकिन बिल्कुल सीलन का इशू रिजॉल्व, दीमक का इशू रिजॉल्व। इतनी हाई डेंसिटी होती है कि उसमें जो स्क्रू भी जब लगाने पड़ते हैं ना, कील ठोकना तो दूर की बात है, स्क्रू भी उसमें आपकी ड्रिल मशीन से, जो ड्रिल मशीन वाला स्क्रू ड्राइवर होता है ना, उसी से ही स्क्रू का टाइट होते हैं, पेचकस से तो भूल ही जाओ। तो कितना टफ काम है, तो इसीलिए दीमक कहाँ घुसेगा उसके अंदर। तो सोचिए कितने सॉल्यूशंस आपके निकल गए यहाँ पे, कहाँ हम Stock Market में यहाँ दीमक पे पहुंच गए, ग्रीन प्लाई की बात करते करते हम H D H M R की शीट पे चले गए। देखिए ये सारी चीज़ें निकलते रहती है। जब आप रेगुलर बेसिस पे आप देखोगे, आप कारपेंटर से पूछोगे तो आपको नॉलेज होगी इन चीज़ों की। और साथ के साथ हमारे ग्रीन प्लाई पे वापस आते हैं। ग्रीन प्लाई क्यों हम लेके आए, देखिए ग्रीन प्लाई क्यों हम लेके आए, तीन हजार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, दो सौ तीस का हो गया प्राइस। आप चलते हैं, आप समझते हैं इसके चार्ट को। वाह, क्या कारण था? देखिए मैं जो भी आपके सामने स्टॉक लाने की कोशिश करता हूं वो लो रिस्क वाले, ताकि आपका यहाँ पे कभी भी हो चीजें अगर आपके डायरेक्शन के अगेंस्ट जाए तो फेलियर ना हो। लो रिस्क और फिर उसके अंदर हाई मोमेंटम और हाई प्रोबेबिलिटी का टाइम आपका होता है पिक करने का। अक्टूबर में क्यों लेके आए? क्योंकि भाई अक्टूबर में हमें दिखा था, अक्टूबर की स्टार्टिंग में ये 180 का लेवल जो है वो पार हो रहा है और हमारा जो रिस्क है वो कम है, स्टार्टिंग हो रही है। स्टार्टिंग हो रही है वो क्यों दिखा? मंथली का जो करेक्शन था, अंडरस्टैंड, क्योंकि हम एक बेसिक फॉर्मूला को यूज करते हैं और वो हमारा फॉर्मूला होता है ये, इसके अलावा कोई फॉर्मूला नहीं है, बाकी सारे सपोर्टिंग रोल के हैं। अप ट्रेंड को इसको कहते हैं और एक fractal nature of market use करते हैं, वो भी इसी के अंदर इसी फॉर्मूले में समा जाता है। अब आप समझ जरूर गए होंगे कि क्या चीज, एक ही चीज यूज करते हैं बार बार और इसी की अलग अलग तस्वीर, अलग अलग एग्जाम्पल आपके सामने प्रस्तुत होते हैं। और अगर आपने यही देखा तो इसीलिए हम आपके लिए वीडियो करते हैं भाई, कुछ आप लोग भी यहाँ पे समझें और रिस्क को मैनेज करते रहें। अब ये देखिए ये क्या स्टार्ट हो गई भाई, इंपल्स, पिछली इंपल्स ने किया कमाल, अस्सी रुपए का शेयर पहुंच गया था दो सौ चालीस पे। अब आ गई हमारी अगली इंपल्स। अब इस इंपल्स देखिए पिछली बार तो आठ या चौबीस यानी कि तीन गुना, लेकिन इस बार स्टार्ट हो चुका है मूव, लेकिन कहां जाएगा कोई पता नहीं। बट टारगेट क्या साढ़े तीन सौ के लेवल को क्रॉस करेगा भाई, पिछला हाई है, डेफिनेटली यहां पे भी आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी। लेकिन जरा देखिए भाई मंथली पे आरएसआई दिखा आसमान पे सुपर मोमेंटम एरिया में सपोर्ट लेता हुआ, और आपके लिए हमने क्या क्रिएट कर दिया वीडियो। तो मैं आपको एक बात कहूंगा, और वो बात कुछ ऐसी है कि भाई जब तक प्राइस में मूवमेंट नहीं हुआ ना, उस वीडियो को अगर आप देखोगे ना तो PROCESS समझ गए। अब आपको यार कैसी बातें कर रहे हो, देखिए उस वीडियो में क्या है, प्राइस ने मूवमेंट नहीं लिया है, तो आप PROCESS समझोगे। जब आप PROCESS समझोगे तो इस पर्टिकुलर मूव के अंदर से भी आप अलग-अलग तरीके के मूव्स कैप्चर कर पाओगे। आप कहोगे वाह क्या बात है। तो आज का वीडियो से ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है 11 अक्टूबर का वीडियो। अब देखिए जब आप देखोगे तो उसमें क्या होता है, लो रिस्क वाली अपॉर्चुनिटी। जब हम 11 अक्टूबर के लिए आपके लिए वीडियो लेके आए थे, ये प्राइस रेंज था, 180 का रेंज था, ठीक है, वहां पे ये आपका स्टॉप लॉस था। अब ये मूव स्टार्ट हो गया, मूव स्टार्ट हो गया, फिर यहाँ पे इस एरिया में इसने कंसोलिडेशन दिया, ये आपका नेक्स्ट लेवल, क्योंकि एक वीकली का जो ये इंपल्स है उसने क्या किया डेली पे, ये देखिए, फिर अब यहां इस एरिया में देगा। हमेशा याद रखें आपके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट सबसे बड़ा दोस्त जो आपका है ना, वो पता है कौन है, वो ये करेक्शन है, ये आपका दोस्त है। ये क्यों आपका दोस्त है, सबसे बड़ा दोस्त क्यों है ये आपका, क्योंकि ये आपको रिस्क मैनेज करने को देता है। क्या भाई, अगर तुम यहां पे एंटर कर रहे हो तो ये तुम्हारा स्टॉप लॉस है, अगर तुम यहां पे एंटर कर रहे हो तो ये तुम्हारा स्टॉप लॉस है। ये तुमको बताता है भाई इससे बड़ा दोस्त कौन होगा जो तुमको कह रहा है कि भैया तुम्हारा प्लान फेल हो जाएगा, अगर इससे नीचे जाएगा तो तुम्हें निकलना बढ़िया है, अगर वापसी होगी तो दोबारा आ जाना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम यहीं हैं, हम कहीं नहीं जा रहे, लेकिन तुम्हारा पैसा बचना चाहिए। इतना बड़ा दोस्त है ये छोटी छोटी करेक्शंस। बस आपको समझना है अपने इस दोस्त को और अपना फायदा लेना है कि जो दोस्त सलाह दे रहा है करेक्शन कब आ रही है उसका फायदा लेना है। आप देखिए 11 अक्टूबर, what was the date on, uh, ये देखिए price, what was the price on 11 अक्टूबर, ये वॉल्यूम हमें दिखा था, इसीलिए 185 का प्राइस, ये, ये वाली कैंडल है, देखिए ये वॉल्यूम और ये, यही कारण था हमने आपके सामने स्टॉक प्रस्तुत कर दिया। आपको क्या वाह क्या सिचुएशन है, क्या प्रस्तुत किया, स्टॉक 200 का सपोर्ट ले रहा था और धीरे-धीरे उससे ऊपर, और हमें जब दिखा ये सिचुएशन, इसीलिए आपके सामने किया हमने ये टाइट कंसोलिडेशन, आपके सामने किया ये स्टॉक प्रस्तुत। लेकिन अब करेंगे अगली बात, जैसे कि मैंने पिछली बार भी कहा कि ये इंपॉर्टेंट एरिया इसको पार करने के लिए फिर से आपको कंसोलिडेशन देखने को मिलेगी। इस एरिया में आपने एंट्री जरूर ले ली लो रिस्क वाली, लेकिन एक कॉन्फिडेंट वाली जो एंट्री होगी ना, वो पता है कहां पे होती है? सोचिए सोचिए सोचिए, हर रेगुलर व्यूअर है तो आप समझ जरूर गए होंगे। कॉन्फिडेंस वाली एंट्री हमेशा ध्यान देना, ये मिलेगी आपको। बुलिश क्रॉस बन गया, ये जो कंसोलिडेशन है टाइट, ये कितने दिन रही? सबसे पहले कंसोलिडेशन देखिए, मैं आपको इसी, इसी दिन से गिनाता हूं, 18 अक्टूबर से लेके पांच, मतलब 8 से 10 दिन लगा लीजिए, लेकिन क्यों इंपॉर्टेंट है, ये कहां पे हुई? ये हुई आपकी high momentum, high probability, low risk. जरूर हमने यहां पे आपके लिए वीडियो क्रिएट कर दिया था, बहुत ही जल्दी समझ के वीडियो क्रिएट कर दिया था, लेकिन अगला अपॉर्चुनिटी कहां पे क्रिएट होगा? यहां पे पोजीशन का साइज इतना बड़ा नहीं, क्योंकि अभी चीजें मोमेंटम में आ रही है। यहां पे इस एरिया में अब ये एक्युमुलेशन जो हो रही है टाइट वाली, आप क्या करोगे? पोजीशन बढ़ाने का काम अब आया। अब आपकी दिशा में, आपके डायरेक्शन में चीजें चलने लग गई हैं, वॉल्यूम आपका सपोर्ट करने लग गया है। अब आपका काम पोजीशन साइज बढ़ाने का, समझिए इस बात को। अब निकलने की बारी, भाई जब आपने चीजें समझ ली हैं कि कैसे कैसे निकलना है, अब आपको हो गया हाँ। फिर ये देखिए, जब पोजीशन साइज आपने इतना बड़ा कर दिया तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि भाई इन हाइज के अराउंड माल ढीला करना कुछ कुछ, क्योंकि अब, अब डिपेंड करता है वो आपका किस हिसाब से गोल है एंड ऑल डिपेंड करता है। जैसे ये आपका आ गया तो धीरे धीरे करके अगर ज़्यादा पोजीशन बड़ी कर ली तो हल्के हल्के करके निकालते भी रहो तो बढ़िया है। अब आप समझ गए होंगे भाई कैसे PROCESS समझिए, आप PROCESS समझे कि किस तरीके से हमने इस करेक्शन रिजोल्यूशन को अंडरस्टैंड किया था इस लेवल पे। Due to the fractal nature of market, इस स्टॉक ने हमको एक कॉन्फिडेंस वाली एंट्री एरिया हमको फिर से दिया इस लेवल पे। Patience is the key, patience is the key, लेकिन understand the high momentum, high probability and low risk area. This is the area, this is the area. Look at MACD, look at RSI and look at this price. And even on price में भी अगर आप इस पर्टिकुलर करेक्शन को समझोगे तो मैं आपको एक और छोटे टाइम फ्रेम पे लेके जाऊंगा और कोशिश करूंगा कि आप इस करेक्शन को भी समझो जो 8-10 दिन का ये रहा। तो इसका छोटा टाइम फ्रेम कौन सा होता है? Hourly. Now just see what happened. ये टाइट, ये टाइट मैं कहूंगा कंसोलिडेशन, जरा देखो इसको। जब आप इसको तसल्ली से देखोगे तब आपको लगेगा भाई डिमांड धीरे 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 बढ़ती जा रही है, फिर से कंसोलिडेशन, और आज ये धमाका आपके सामने हुआ, और वो भी अगेन सुपर मोमेंटम एरिया में। तो ये समझिए, PROCESS को समझिए। अपर सर्किट एंड ऑल तो रास्ते में आते रहते हैं, रिस्क को मैनेज कीजिए, अपर सर्किट एंड ऑल तो रास्ते में आते रहते हैं। आपका काम क्या है? PROCESS के हिसाब से चलना, रिस्क को मैनेज करते हुए। मान लो अगर मैं इसको इस एरिया में जा रहा हूं, समझ के मेरा डीप वाला स्टॉप लॉस और इंप्रोवाइज स्टॉप लॉस और इंप्रोवाइज स्टॉप लॉस, इस तरीके से ये भी आपकी चीजें स्टॉप लॉसेस जो है वो भी ट्रेल होते रहेंगे। अब 11 अक्टूबर का वीडियो नहीं देखा तो पूरी PROCESS के हिसाब से आपको वहीं से, तब तक प्राइस ने तो मूवमेंट लिया नहीं था, तो वो उसको देख के आपको और प्राइस डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, ऊपर आई बटन में जाके भी आप उसको देख सकते हो, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। वाइंड अप करते हैं, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस सेक्शन सीखते रहिए, मेंबरशिप भी आप ज्वाइन कर सकते हो, और प्रैक्टिस करना आपका काम है। चाहे लाखों रुपए का कोर्स कर लो, हजारों रुपए का कोर्स कर लो, जो करता है वो आप हो। तभी करता अगर काम करेगा, कर्म करेगा करता, तभी देखिए प्रैक्टिस का रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। And thank you, thank you for watching the video.